अपनी अनोखी प्राकृतिक छटा और मनोरम दृश्यों से आकर्षण का केंद्र रहा शेखपुरा। जिले का mathokhar dah jheel ऐतिहासिक और पुरातात्विक स्थल के साथ ही पर्यटक स्थल के रूप में विकसित होने जा रहा है। इसका जिम्मा बिहार विरासत समिति को सौंपा जा चुका है। दरअसल सीएम nitish kumar अपनी जल जीवन हरियाली यात्रा के क्रम में शनिवार को जब शेखपुरा के इस जगह पर पहुंचे तो वहां का प्राकृतिक सौंदर्य और विहंगम दृश्य देखकर काफ़ी खुश हो गए। सीएम ने तत्काल 1909 के मुंगेर गजेटियर के माध्यम से इस स्थान के बारे में कई महत्वपूर्ण जानकारियां हासिल की। सीएम ने अपने संबोधन में कहा कि मटोखर झील की भौगोलिक बनावट द्वापरकालीन है और करीब ढाई हजार साल पहले यहां महात्मा बुद्ध का भी आगमन हुआ था। सीएम ने कहा कि यहीं से महान सूफी संत इशहाक मगरबी ने भी समाज में आपसी भाईचारे का संदेश दिया था। सीएम ने कहा कि उन्होंने करीब दो साल पहले भी शेखपुरा जिले के अरियरी प्रखंड के डीहा गांव का भ्रमण किया था और तब वहां के टीलों को देखकर उस जगह के ऐतिहासिक होने का दावा किया था और बाद में यह सही भी साबित हुआ। सीएम ने बताया कि वहां खुदाई में पालकालीन मूर्तियां मिली थीं। nitish kumar ने कहा कि अपने में कई ऐतिहासिक अवशेषों को समेटे हुए मठोखर झील पर अगले दो तीन दिनों में बिहार विरासत विकास समिति का काम शुरू होगा। सीएम ने दावा किया है कि पर्यटक और ऐतिहासिक स्थल के रूप में विकसित होने के बाद mathokhar dah jheel सैलानियों को आकर्षित करेगा। आगे भी Anokha Post आपको ऐसी रोचक जानकारियां देता रहेगा, तो बने रहें हमारे Anokha Post चैनल के साथ।